सीम नितीश कुमार के फैसले को अपर मुख्य सचिव ने पलट दिया है अपर मुख्य सचिव केके पाठक ने आदेश में बदलाव किया है स्कूल की टाइमिंग को बदला गया है और शिक्षकों को पहले की तरह आई स्कूल आने को कहा गया है बिहार में 8 जून तक कूरी तरह शिक्षन कारिय बंद रहेंगे इस वक्की ये बड़ी खबर आ रही है अपर मुख्य सचिव ने सीम का जो आदेश था उसको बदल दिया है ये जानकारी मिल रही है इससे पहले विपक्ष की ओर से लगातार ये आरोप लगाये जा रहे थे कि बिहार में अफसर साही हावी हो गई है और स्कूली टीजर्स को लेकर की जो फैसला बदला गया है इससे कहीं न कहीं ये आरोप और पुखता होते